बांगलादेश में हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है उपद्रवी अल्पसंख्यक हिंदूओं को निशाना बना रहे हैं जोस पर विश्व हिंदू परिशत ने चिंता जटाते हुए केंद्र सरकार से उनके बचाव के विवस्था सो निश्रित करने की अपील की है बांगलादेश में अल्पसंख्यकों को निशाना बनाय जाने पर विश्व हिंदू परिशत के प्रांतियम मंत्री राजेश जैन ने कहा कि बांगलादेश की प्रधान मंत्री हमारे भारत में शरण लेकर बैठी है बांगलादेश भारत का अंग रहा है लेकिन वहाँ पर हिं कदम उठाया जाए विश्व हिंदु परिशद हर इस्तर पर मदद के लिए तैयार है पिछले दो तिन दिन से लगातार हम पढ़ रहे हैं और देख रहे हैं बंगला देश में जो घट रहा है वहां पर चुनी हुई सरकार सत्ता में नहीं है और वहां से जो निर्वाद्चित प्रधान मंतरी थी वो वहां से अभी भारत में शरन लेकर मेटी हैं और किसी अन्य देश ने उनको शरन नहीं दी बंगला देश क्योंके भारत का ही अंग रहा है और वो आज जिस स्थिती में है उसकी कलपना मातर से ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो उनके साथ घट र हो रही है इतने हिंदु ओं का वहां पर नर्श हाहा, हिंदू मंद्रियों को तोड़ना, हिंदू परिवार्ण को लूटना, उनकी असमिता लूटना, यह सब होने के बाद यह ऐसे मानवा दिकार वाल्य जो संगठन है वो कहा थे तो विश्विंदू परिषद केंद्र से म मांग करता है कि हमारे जितने भाई वहां पर है उन सब की सुरक्षा का जिम्मा भी हमारा ही बनता है रबिन दरना टेगोर युनिवर्सिटी भोपाल निर्फ रंक्ट फॉर फाइव कंसेकिटिव यर्स आप देख रहे हैं डखल न्यूल